स्ट्रीम जो है graduation stream B A, B S C, B com, M A, M S C, M com या फिर बीटेक, एमटेक अपना पूरा कर सकते हैं। कोई और पासिंग आउट पीरियड जब चौवालीसवां सप्ताह हो जाता है उसके बाद आपको पंद्रह दिन या तीस दिनों की छुट्टी मिलती है। ये आपके ट्रेनिंग सेंटर में आई जी सर के ऊपर डिपेंड करता है।
सामने दिख रहे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।
Ssc Gd की ट्रेनिंग के समय हमें छुट्टी मिलेगी क्या? हम अपना स्ट्रीम जो है graduation stream B A, B S C, B com, M A, M S C, M com या फिर बीटेक, एमटेक अपना पूरा कर सकते हैं। कोई बंदा I T I कर रहा होगा या पॉलिटेक्निक कर रहा होगा, मतलब Exam देने के लिए ट्रेनिंग के समय हमें छुट्टी मिलेगी। एक बंदा बहुत ही प्यारा सवाल किया है ट्रेनिंग से रिलेटेड कि भैया क्या ट्रेनिंग के दरमियान हमें छुट्टी मिलेगी, अगर मिलेगी तो कितने दिनों की मिलेगी। तो आपके भी मन में कोई भी सवाल चल रहे हैं किसी भी चीज़ों से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में आके बताना है। और मेरे से अगर पर्सनली बात करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम की आईडी डिस्क्रिप्शन में मेंशन की हुई है, वहाँ पर मेरे को मैसेज कर सकते हो। तो आज का वीडियो ट्रेनिंग को लेकर बहुत ही ज़्यादा स्पेशल वीडियो होने वाला है। आज के वीडियो में हम जान लेंगे कि ट्रेनिंग के समय कितने दिन की छुट्टियां मिलती है और एग्जामिनेशन के लिए हमें कितने दिन की छुट्टी मिलेगी। तो इस ट्रेनिंग के स्पेशल वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं। कभी भी मायूस नहीं होना है मेरे दोस्त, क्योंकि आपने बहुत ही ज़्यादा मेहनत से रिटर्न की तैयारी की है, फिजिकल की तैयारी की है और मेडिकल में आप आराम से ग्राउंड फिट हो जाओगे। मैं आपको लिखित में बता सकता हूं कि आप मेडिकल में ग्राउंड फिट ही होकर आओगे, क्योंकि आपको मेडिकल के रिलेटेड हर वीडियोज मिल जाएंगे और आपके मेडिकल में ज़्यादा समय लगने वाला भी नहीं है। आपका मेडिकल बहुत ही जल्दी होने वाला है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एसएससी को डायरेक्ट कहा है कि आपकी जो भी भर्तियां हैं, खास करके सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स की भर्तियां, उसे जल्दी करनी है। यही कारण है कि दो हज़ार इक्कीस में जो भर्ती आई उसका ज्वाइनिंग बहुत ही जल्दी करवा लिया गया और आपकी भी ज्वाइनिंग नवंबर से दिसंबर महीने के आसपास कर ली जाएगी। तो अपनी तैयारी शुरू कर दो, मेडिकल की तैयारी शुरू कर दो, आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। बट एक बहुत ही प्यारा सवाल है ट्रेनिंग से रिलेटेड। देखो, आपका सी आर पी एफ हो, बी एस एफ हो, I T B P हो, या फिर आपका एस एस बी हो, या फिर आपका आसाम राइफल हो, या फिर आपका एस एस एफ हो, एन सी बी हो, लगभग इन सभी फोर्सेस की जो है ट्रेनिंग चौवालीस सप्ताह की होती है, चौवालीस वीक की होती है। चौवालीस सप्ताह में आपको बाईस वीक के बाद मिड टर्म मिलता है, पंद्रह दिनों की सेंट्रली छुट्टी मिलती है, उसमें सभी बंदे अपने घर जाओगे। और पासिंग आउट पीरियड जब चौवालीसवां सप्ताह हो जाता है उसके बाद आपको पंद्रह दिन या तीस दिनों की छुट्टी मिलती है। ये आपके ट्रेनिंग सेंटर में आई जी सर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने दिनों की छुट्टी दी जाएगी। तो ये दो छुट्टी जो होती है ये सेंट्रली दी जाती है। बट आप बीच में छुट्टी लेना चाहते हैं, अगर बीच में आपके घर में भगवान ना करे ऐसा कोई भी कैजुअलिटी होती है तो बीच में भी आपको छुट्टी आराम से मिल जाएगी। बट अगर हम आपकी बात कर लें ग्रेजुएशन स्ट्रीम की, कॉलेज की डिग्रियां की, B A, B S C, B com, M A, M S C, M com या फिर B Tech, M Tech, I T I, polytechnic, otherwise कोई भी Exam कॉलेज डिग्री से रिलेटेड, उसके लिए आपको किसी भी प्रकार की छुट्टी नहीं दी जाती है, क्योंकि आपका जो ग्रेजुएशन स्ट्रीम का Exam है वो दस दिन बारह दिनों तक चलेगा। और ट्रेनिंग सेंटर का ये नियम है कि कोई बंदा अगर सात दिन अपने ग्राउंड से एब्सेंट रहता है तो उसे रिलीगेट कर दिया जाता है, फिर उसे दूसरे जगह पर जाकर ट्रेनिंग करनी पड़ती है। तो अपने मन से ये आप फितूर निकाल दो कि कॉलेज डिग्री के लिए आपको छुट्टी दी जाएगी। आपको छुट्टी कब दी जाएगी? जब कांस्टेबल रैंक से ऊपर के रैंक का आप Exam दोगे, जैसे किसी रेलवे का दोगे, एन टी पी सी का दोगे, या अपने स्टेट के लिए एस आई का दोगे, या सी पी ओ का दोगे, या सी जी एल का दोगे, या यू पी एस सी का भी दे सकते हो। तो अगर आप हायर पोस्ट के लिए मतलब कांस्टेबल से ऊपर रैंक के लिए Exam आप दोगे तो आपको सिर्फ तीन दिनों की छुट्टी मिलेगी। उन तीन दिनों में आपको फ्लाइट से जाना है, Exam देना है और बाय ट्रेन आ जाना है, सिर्फ तीन दिनों की। तो आज ये आप गांठ बांध लो कि ट्रेनिंग सेंटर में आपको सिर्फ तीन दिनों की छुट्टी मिलती है, वो भी कांस्टेबल से अपर रैंक का Exam दोगे तो। अगर आपके घर में कोई कैजुअलिटी हो जाती है, किसी की मृत्यु हो जाती है, उस समय भी आपको तीन दिनों का ही छुट्टी मिलता है। अब आपको डिसाइड ये करना है कि जैसे मृत्यु हुई स्टार्टिंग के तीन दिन जाना है या श्राद्ध कर्म के अंतिम तीन दिन जाना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब आप खुद सोच लो कि स्टार्टिंग के तीन दिन जाओगे या लास्ट के तीन दिन जाओगे। तो अगर आप ये मन बना रहे हो कि मेरे को कॉलेज डिग्री के लिए छुट्टी दी जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको एक दिनों की भी छुट्टी नहीं मिलती है। बट मेरा एक बात ध्यान रखना कि आपको कांस्टेबल रैंक में भर्ती ले रहे हो, मैं जानता हूँ आप कांस्टेबल रैंक के लायक हो नहीं, आप पढ़ने में बहुत ही तेज हो, बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड हो, बट मायूस नहीं होना। पहले कांस्टेबल रैंक में आप ज्वाइन कर लो, उसके बाद तीन सालों के बाद आपको हर एक जगह, चाहे सी आर पी एफ हो, बी एस एफ हो, सी I S F हो, I T B P हो, आसाम राइफल हो, कोई भी फोर्स हो, तीन सालों के बाद आपका सब इंस्पेक्टर दो स्टार एस आई के लिए डिपार्टमेंटल Exam होंगे। तो डिपार्टमेंटल Exam का पहला शर्त है किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट होना तय है। तो अगर आपकी ग्रेजुएशन ड्रॉप हो जाती है, आप ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं कर पाते हो, तो ज्वाइनिंग के बाद आप open university N I O U S या फिर इग्नू से अपने उस ग्रेजुएशन स्ट्रीम को जारी रख सकते हो, रेगुलर कर सकते हो, क्योंकि डिपार्टमेंटल Exam में सब इंस्पेक्टर बनने के लिए तीन साल की सर्विस, किसी भी प्रकार की बैड एंट्री नहीं और किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन होना चाहिए। देखो बैड एंट्री क्या होती है, हमारे जॉब में क्या होता है, कोई भी फोर्सेज में एक बुक होता है जिसे हम सर्विस रिकॉर्ड कहते हैं। अगर आप छुट्टी जाने के बाद घर से लेट आओगे, किसी से मारपीट करोगे या किसी भी प्रकार का अनडिसिप्लिन हरकत करते हो, तो उसमें आपके सर्विस रिकॉर्ड में बैड एंट्री हो जाती है। और अगर एक भी बैड एंट्री हो जाती है तो आप डिपार्टमेंटल Exam के लिए एबल नहीं हो, you can't appearing to departmental exam for promotion constable to sub inspector. तो जॉब लेना बहुत ज़्यादा आसान है, बट जॉब लेने के बाद जॉब अच्छे से करना बहुत मुश्किल होता है। अभी आप जितना खुश हो ना जॉब जाओ, उसके बाद आपको पता चलेगा कि जॉब लेना बहुत आसान था। स्टूडेंट लाइफ स्ट्रगल तो है, but student life is the best life from a job life. तो ये दिमाग में लेकर चलना है। और देखो मेडिकल सब की चिंता नहीं करनी है, डॉक्यूमेंटेशन की चिंता नहीं करनी है। धीरे धीरे आपके पास ढेर सारे वीडियोज आएंगे और आप देखोगे आपका आई टेस्ट है, कलर विजन है, आई डिस्टेंस है, या फिर आपका नोकनी है, या फिर आपका कैरी एंगल है, या आपका फ्लैट फुट है, चाहे आपका बी पी हो या आपका पल्स रेट हो, आपके चेस्ट का एक्सरे हो, आपका यूरिन हो, कुछ भी हो। और हमारी जो गर्ल्स हैं, जो हमारी शेरनियाँ हैं, सब कुछ कॉमन होता है। आपके जो कुछ इंटरनल पार्ट्स हैं, देखो जो मैरिड हैं उनके इंटरनल पार्ट्स का मेडिकल अलग टाइप से होगा और जो अनमैरिड हैं उनके इंटरनल पार्ट्स का मेडिकल अलग होगा। बस यही दो चीज़ आपके पास एक्स्ट्रा है। उसके बाद हर एक, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, सब में कॉमन है। पाइल्स है, फिशर है, फिस्टुला है, सब कुछ नॉर्मल देखा जाता है। तो आपको घबराना नहीं है। फिजिकल के लिए आपके लिए वीडियोज़ नहीं मैं ला पाया, बट मेरी शेरनी मैं आपसे वादा करता हूँ कि मेडिकल के लिए स्पेशल वीडियोज आएंगे, क्योंकि मुझे सब कुछ मालूम है और बहुत ही बारीकी से मालूम है कि आपके मेडिकल कैसे होते हैं। आपके मन में किसी भी प्रकार के सवाल हैं, टेंशन है, मेडिकल से रिलेटेड कोई भी इशू है, कमेंट बॉक्स में आके बताओ, अपने मन में नहीं रखना है। और आप मेरे किसी भी वीडियोज़ में देख लेना, मैं उनके हर कमेंट्स का रिप्लाई बहुत ही बारीकी से और पर्सनली देता हूँ। अगर मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम आईडी मेंशन की हुई है, वहाँ पर मेरे को मैसेज करो, डायरेक्ट मेरे से बात करो। बट एक बात का ध्यान हमेशा रखना, जब तक मेडिकल नहीं हुआ है घर पर रहना है, सुरक्षित रहना है, बाइक नहीं चलाना है, बाइक से गिरकर अपने हाथ पैरों में टूट फूट नहीं होने देना है, क्योंकि अगर आपके हाथ पैर एक बार टूट जाते हैं तो आपको मेडिकल में री मेडिकल नहीं मिले मिलेगा, डायरेक्ट रिजेक्ट मतलब अनफिट कर दिया जाएगा। ज्वाइनिंग के समय कैरेक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आपके पड़ोसी, आपके दुश्मन या आपके अंकल जी क्या चाहेंगे, इसको किसी भी प्रकार के विवाद में फंसा दें, इसके ऊपर किसी भी प्रकार का एफ I R करवा दें ताकि इसका कैरेक्टर सर्टिफिकेट इशू ना हो और इसकी ज्वाइनिंग ना हो पाए। तो किसी भी प्रकार के विवाद, ज़मीनी विवाद में पड़कर अपने ऊपर एफ I R नहीं करवाना है। मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।